हे गाइस वेल्कम बैक इस वीडियो में भात करने वाफ हैं कुछ क्रिप्टो न्यूज के बारे में सो बिना टाइम बेस लिए सुडू करते हैं सबसे पहले मैं रिप्ल के बारे मैं बात करूँगा कल के वीडियो मैंने आप से बोला था जब रिप्ल 27 सेंट का था तो बहां स मैंने आपको बोला था कि भाई आप चाहो तो भाई कर सकते हो आपको अच्छा प्रॉपिट दे देगा क्योंकि देखो रिपल की जो है और जो फोर्मो है वो बहुत जल्दी क्रियेट हुआ है जैसे ही न्यूज आउट हुई तो अच्छी चीज है जिसने भाई भाई किया औ और अब भी अगर आप पूछते हो भाई तो मैं रिकमेंडेट नहीं करूंगा कि भाई करो बाकी अगर आप लॉंग टाइम के लिए भी हौल्ड करते हो तो एपल आपको कपी अच्छा प्रॉपिट दे देगा तो सबसे पहले न्यूज जो हम बात करते दोस्तों आरवी आ नमबर पे है तो आज जो है पहला केस भी पूरी तरीके से सॉल्व नहीं हुआ उस पे भी कुछ जैजमेंट नहीं मिली तो यह कहना बहुत गलत होगा कि हमें कल या एक दो दिन में जो है फाइनल जैजमेंट इस केस पे मिल जाएगा हमें मेरे साब से परसनली मुझे लगत जोगी वह मज़ा नहीं आ रहा था यार और कुछ सेंस ही नहीं तक क्योंकि जब वह लोग सीरियस नहीं है तो हम क्यों चिंता करें बैसे भी कहां पे जो है बिटकोन भागा जा रहा है इस से जो है कुछ होने वाला भी नहीं है बैसे तो हम लोगों को चलमाना चाहिए और अधर किप्टो में जो है प्रोपिट अर्ण कर दे रहना चाहिए जैसे ही जजमेंट निकल गया आता है आपको बता दिया जाएगा सेकंड नियू जैगाईस यूएस से रेलेटड यूएस का एक जो है डैक्स है नियू डैक्स जिससे लगबग 58,000 डॉलर के जो टोकन्स है वो चोरी किये गए है और इंट्रेस्टिंग है कि चोरी किस तरीकी से हुए मैं आपको बता दिता हूँ ये नियू जैस की लिंक मैं ड फेक टोकन बनाया यूएस की नाम से और जो डैक्स है नियू डैक्स उसमें क्या है जो Smart Contract है जो की इस चीज को पता करता है कि कौन सा टोकन फेक है कौन सा रेल है तो वो चीज उन्होंने उसमें नहीं एड कर रखी तो इस बज़ए से उनके साथ ये चीज दोखा हो गया और hacker ने जो fake tokens create करके EOS के नाम से आप भी आपको बता है आप जो EOS है उस पे इतिरियम के जैसे token बना सकते हो बट जो EOS है उस पे जो token का नाम है वो कुछ भी रख सकते हो मतलब कि अगर आप EOS पे token बना रहे हो तो आप EOS ही नाम रख सकते हो token का तो इस चीज़ का जो है hackers ने फाइदा उटाया और fake token create करके जो है बहाँ से fund वगरा चोरी कर लिया तो ये जो है थोड़ी bad news है बट 58,000 डॉलर I think इतना ज़्यदा loss नहीं हुआ EOS जैसे project के लिए बट फिर भी ये security breaches को जो है so करता है next news है दोस्तो Ethereum wallet से related बहुत ही clear feature है दोस्तो आप सच में कहेंगी कि हाँ जो Ethereum उसको लोग tease करते है बट Ethereum जो है अपने features को बढ़ाता जा रहा है और बहुत ही जल्दी आपको कपी सारे नई features Ethereum में देखने को मिलेंगे जो wallet है my crypto feature launch करने वाला है जिसमें कि आप एक schedule transactions set कर सकते हो मतलब कि ये एक तरीके से ऐसे काम करेगा जैसे कि आप अपने phone में alarm set करते हो तो ये बहुत बड़ा feature है दोस्तों आपको सुनने में या पढ़ने में थोड़ा सा कम लगे अब ये कैसे है सबोज मैं आपको बताता हूँ बहुत सारे ऐसे ICO super ICO होते हैं जिनमें आप investment करना चाते हो बट सही टाइम पे आप invest नहीं कर पाते तो ऐसे में जो transaction schedule का feature है वो आपके काम आएगा exact date पर और कब जो है transaction होना है वो चीज आप set कर सकते हो या फिर किसी चीज का subscription आपने ले रखा है और वो subscription end हो जाती है तो आप पहले से एक transaction schedule कर सकते हो जो कि उसी date पे transaction done हो जाएगा जो date आपने set कर रही है या जो time आपने set कर आए तो ये बहुत बड़ी चीज है हो सकता है कभी आप अपने computer पे ना हो और आपको किसी ICO में invest करना जो की काफी ज़दा hot है और उसकी जो productivity है काफी ज़दा है और आप invest करना चाहते है तो ऐसे में जो आलाराम feature है या जो schedule transaction है आप उसका यूज कर सकते हो और ये चीज जो है दोस्तो सून metamask में भी आपको देखने को मिल सकती है क्योंकि ये wallet भी जो है इस wallet के CEO भी इस चीज में interest रखते है और इस चीज को implement किया है दोस्तो chronologic team ने तो कुछ smart contract वगेरा का यूज कर गए ये features उनोंने add करा है जो की बहुत ज़्यादा काम आएगा बट दोस्तो bad news ये है कि जो my ether wallet है जो की काफी ज़्यादा mostly सबसे number one wallet है जहाँ पर ethereum और ethereum based token का transaction होता है उसको hackers काफी ज़्यादा जो है target कर रहे है और इस पे hacking attempt try कर रहे है और report में बता है कि लगवग हर week इस पे 30-40 attack होते है जो की ज़्यादा है fortune 500 bank से भी तो मालकी रखे fishing website से बचे या फिर जो trusted site है उनका bookmark ले ले और add blocker यूज करे वरना आपका भी wallet में भी हो सकता है क्योंकि जो team है उसने 2746 जो है suspicious domain ऑपजर्ब कर रहे है जिनमें से उन्होंने जो है 300 तेरा attacks को रोका है तो कहीं न कहीं दोस्तों ये एक बहुत बड़ा risk है बट ऐसा नहीं है कि team जो है चुपचाप बैटी है वो find out करती रहती है suspicious activities को और उनसे जो fight करती है उनको band करने का try करती है बाकी users को भी alert रहना चाहिए क्योंकि ये जो attack है दोस्तों world के other financial institution से काफी ज्यादा बड़े जो है record पर होते है तो आपको जो है safe रहना है so guys इस वीडियो में इतना ही news तब मेरे पास important जो कि मैंने आपको बता दिया मिलते हैं एक और नए वीडियो में thank you